हर्तालिका तीज कब है? जाने महत्व शुप महूर्त और पुजाविधी दोस्तों, हर्तालिका तीज का व्रत इस साल महिलाएं 18 सितंबर दिन सोमवार को रखेंगी इस दिन महिलाएं विधी विधान से भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करती हैं और व्रत करती हैं आएए आपको बताते हैं इस व्रत का शुप महूर्त, पूजा विधी और मान्यताएं दोस्तों, आपसे निवेदन है कि वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल सनातन लोक आदमी को सब्सक्राइब जरूर करें हर तालिका तीज हर साल भाद्रमास के शुकि पक्ष की तृतिया तिथी को मनाई जाती हैं और इस दिन महिलाएं अपने पती की दीरगायू के लिए व्रत करती हैं पती की लंबी उम्र की कामना करती है इस दिन महिलाएं निर्जला वरत करती है इस वरत को सुहागिन महिलाओं के साथ कुवारी कन्याएं भी अच्छा पती पाने के लिए करती है मान्यता है इस व्रत को करने के बाद ही माता पार्वती को भगवान शिव पती के रोप में मिले थे इस दिन व्रत करने से भगवान शिव और माता पार्वती प्रसन होकर सुहागिनों को अखन सोभाग्य का आशिरवाद देती है आए आपको बताते हैं हर्तालिका तीज का मेहत्व, शुक मुहूरत और पूजाविधी हर्तालिका तीज का मेहत्व, हर्तालिका तीज का मेहत्व बहुत ही खास माना जाता है इस वरत को सुहागिन महिलाओं के लिए सबसे खास और कठिन माना गया है मान्यता है कि भाद्रमास के शुक्ल पक्ष की त्रितिया को माता पार्वती ने मित्टी का शिबलिंग बनाकर भगवान की पूजा की और कठोर तप किया था उनकी पूजा प्रसन होकर भगवान शिब ने उनको अपना जीवन साथी चुना तब से इस दिन को सुहागिन महिलाएं पती की दीरगायों के लिए हर्तालिका तीज के रूप में मनाती है और निर्जला वरत करती है हर्तालिका तीज की पूजावे धी महिलाएं सुबह संकल्प लेकर हर्तालिका तीज का वरत आरंब करें इस दिन महिलाओं को सनान के बाद नए वस्त्र पहनने चाहिए। उसके बाद महिलाओं को अपने हाथ पर मेहदी रिचानी चाहिए और संपूर्ण श्रिंगार करें। इस वरत को रखने वाली महिलाएं सोभाग्य को प्राप्त करती हैं और पती की आयू लंबी होती है। इस वरत को करने वाली महिलाओं को रात में सोने की बजाए रातरी जाग्रंग करनी चाहिए। हर्तालिका तीज का शुब महूर्त हर्तालिका तीज का आरम 17 सितंबर को सुबह 11 बचकर 8 पर होगा और इसका समापन दोपहर में करीब 12 बचकर 49 मिनित पर होगा। उद्या तिथी की मान्यता के अनुसार यह वरत 18 सितंबर को रखा जाएगा। हर्तालिका तीज की सुबह की पूजा सुबह 6 बजे से रात को 8 बचकर 24 मिनित पर होगी। उसके बाद शाम को प्रदोशकाल में महिलाएं सजधचकर भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करती है। दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताए। धन्यवाद।